आज की वीडियो में हम आपको macbery ls syrup के बारे में जानकारी देंगे। इस वीडियो में जानेंगे कि इस syrup का इस्तेमाल किन किन समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसको कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए, इसके डोज के बारे में, इसकी मार्केट प्राइस कितनी है, इसके कंपोजिशन, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको macbery ls syrup के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। तो macbery ls syrup, इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो एक सौ आठ रुपये इसकी मार्केट प्राइस है, जो कि सौ एम एल की पैकिंग में आता है। इसकी जो मार्केट प्राइस है समय के साथ साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको Macleod pharmaceutical private limited company के द्वारा बनाया जाता है। तो आइए जान लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें एम्ब्रोक्सा लीवोसाल्बुटामॉल सल्फेट और इसके अलावा गुआइफेंसिन होता है। इसके प्रत्येक फाइव एम एल में एम्ब्रोक्साल हाइड्रोक्लोराइड जो कि तीस एम जी में होता है, लीवोसाल्बुटामॉल सल्फेट जो कि एक एम जी में होता है और गुआइफेंसिन ये पचास एम जी में होता है। तो आइए जान लेते हैं इसके यूजेज के बारे में। macbery ls syrup का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। तो इस syrup का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। खांसी आ रही हो, सीने में बलगम जमा हुआ हो, इसके अलावा सांस लेने में कठिनाई हो रही हो तो उसको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यह जमे हुए बलगम को पतला करके बाहर निकाल देता है, जिससे कि खांसी से आराम मिलता है। इसमें जो एम्ब्रोक्साल हाइड्रोक्लोराइड है यह एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। यह बलगम को पतला करने का काम करता है, जिससे कि खांसी से आराम मिलता है। इसके अलावा लीवोसाल्बुटामॉल सल्फेट यह एक ब्रोंकोडायलेटर है। यह सांस नली और मांसपेशियों को आराम पहुंचाता है, जिससे कि सांस लेना आसान बन जाता है। इसके अलावा गुआइफेंसिन यह एक एक्सपेक्टोरेंट है, यह बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। तो इस तरह से ये बहुत ही बेहतरीन syrup है जो कि बलगम वाली खांसी को ठीक करता है। इसके अलावा आंखों से पानी आ रहा हो, नाक से पानी आ रहा हो, बार बार छींकें आ रही हों, तो ये सब समस्याओं को भी ठीक करता है। तो आइए जान लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसको कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए। तो इस syrup को एक एडल्ट व्यक्ति 10 एम एल दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं और इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेना चाहिए, तभी इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है और समस्या के ऊपर निर्भर करता है कितने दिन तक इस्तेमाल करना है। और आइए जान लेते हैं macbery ls syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट जी मचलाना, उल्टी होना, चक्कर आना, दस्त होना, मुंह सूखना और इसके अलावा पेट में दर्द होना, सर दर्द होना, आलस आना, नींद आना, इसके अलावा हार्ट रेट बढ़ जाना, हाथों पैरों में कंपन होना, तो ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सभी को नहीं होते हैं। तो ये थी हमारी आज की जानकारी macbery ls syrup के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब भी कर लें।